सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही की टेंशन के करके बहुत जादा परेशानते अभी शेक अपूर जिन्हों ने लॉंच किया उनके साथ हाल ही में एक फिल्म किया के दानाथ उनका कहना है कि वो समाजिक रूप से की गई अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी लिए सकता है क्योंकि आपका तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंग्राले बाल है जिसको नैशनल अवर्ड मिला हुआ है साइकॉर्टिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्श एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फर्वरी 2019 को मुंबई मिरर लिखता है कि पार्टी में तुमाशा करने के बाद सुषान ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषान ने अपनी को एक्टर का रेप किया और मिर्टू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्दलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल, इमोशनल, साइकोलोजिकल लिंचिन को जर्नलिजम कहते ह मेरे बारे मेरे अज़ तक चो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सोतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलां किया गया कि इसकी फिल्म क करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद हो गायब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गायब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियाद पर खड़ा है और कभी आवाज ने उट आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा ह कि कभी नेपो किट्स के बारे में यह क्यु नहीं लिखा है